हेलो एवरीवन, आप लोग का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो पर। दोस्तों आज मैं आप लोग को बताने वाला हूं इंडियन आइडल की सच्चाई क्या है। दोस्तों जैसे कि बहुत कोई बोलते हैं कि इंडियन आइडल में कंटेस्टेंट जो आते हैं वो फिक्स होते हैं, तो क्या ये सच है क्या गलत है, चलिए इस पर बात करते हैं। तो देखिए आप लोग को मैं उदाहरण के तौर पे समझाता हूँ। अगर आप लोग कोई म्यूजिक टीचर ढूंढेंगे तो आप किस तरह से ढूंढेंगे, एक बहुत ही अच्छा गाता हो या फिर पॉपुलर हो, इस तरह से चुनेंगे। तो इस तरह से इंडियन आइडल भी एक प्लेटफॉर्म है और ये भी एक अच्छा सिंगर चुनता है जिससे वो परफॉर्म कर पाए अच्छा बढ़िया, ठीक है। तो इसी तरह से होता है। और हम लोग जो सिलेक्शन का बात नहीं करें तो बेटर होगा। तो हम लोग चलिए ग्राउंड ऑडिशन का बात करते हैं। ग्राउंड ऑडिशन, ऑनलाइन ऑडिशन, अगर आप लोग बोलेंगे कि जो सिलेक्टेड कंटेस्टेंट होता है, ठीक है, जो फिक्स कंटेस्टेंट होता है, तो फिर जो ग्राउंड ऑडिशन होता है क्यों लिया जाता है या फिर ऑनलाइन ऑडिशन क्यों लिया जाता है, ये तो नहीं लेना चाहिए था। देखिए दोस्तों इसमें भी बहुत बेनिफिट्स हैं, ठीक है। जैसे कि हम लोग ग्राउंड ऑडिशन देते हैं, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स है। किस तरह से बेनिफिट्स है चलिए यहाँ पे मैं आप लोग को बताता हूँ, ताकि आप लोग जो नेक्स्ट ऑडिशन दे उस पर आप लोग बेनिफिट्स जो है मिल सके, ठीक है। पहला बेनिफिट्स आप लोग बहुत कोई नहीं करते हैं, आप लोग को वीडियो बनानी चाहिए, जैसे कि ब्लॉग वीडियो। या आप लोग जाते हैं ब्लॉग बनाते बनाते वहाँ पे ऑडिशन पे दिखाए किस तरह से किस तरह से नहीं, इस तरह से मैंने भी बनाया था और इस चैनल पे डाला हूँ गाइज, इसमें लगभग टेन के प्लस व्यूज़ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं आप लोग को बता दूँ, मैं ब्लॉग चैनल पे भी डाला था उसको, उस पर भी अच्छा खासा व्यूज़ है। तो इस तरह से आप लोगों को क्या होता है कि ऑडियंस बेस कुछ सब्सक्राइबर मिल जाता है, ठीक है, इस तरह से आप लोग करने से। उसके बाद दूसरा एक्सपीरियंस क्या होता है या फिर प्रॉफिट बोल सकते हैं क्या होता है। दूसरा प्रॉफिट यही होता है कि बहुत कोई क्या होता है कि कहीं जाते नहीं है, है ठीक है, ट्रेन से या फिर बस से कहीं घूमते नहीं है, जिससे कारण क्या होता है एक्सपीरियंस नहीं हो पाता है उसका। तो वो क्या होता है, वो भी एक प्रॉफिट होता है, उनको पता चलता है दुनियादारी के बारे में क्या होता है क्या नहीं होता है। तीसरा जो क्या होता है, वहाँ पे जब आप लोग ऑडिशन देने जाते हैं तो आप लोग देखते हैं बहुत सारा मेरे तरह ही हम लोग ऑडिशन दे रहे हैं, यहाँ पे सिंगिंग में आगे बढ़ रहे हैं। तो इस तरह से यहाँ पे क्या होता है, अहमियत जो होता है आपके अंदर, अहमियत सिंगिंग का वो बढ़ जाता है और हम लोग को लगता है हम लोग कुछ ना कुछ कर रहे हैं, ऑडिशन आए हैं मतलब हम लोग कुछ ना कुछ किए हैं ऑडिशन आके। और वहाँ पे जाके ऐसा फील होता है ना, इतना अच्छा लगता है ना ऑडिशन जाके। मेरा पहले क्या होता था, ड्रीम था कि मैं इस तरह से ऑडिशन देने जाऊंगा, इस तरह से ड्रीम था, आज पूरा हो रहा है, अच्छा लग रहा है, ठीक है। चौथा क्या होता है आपका, आप जब ऑडिशन देने जाते हैं तो आपको पता चलता है कि आप कहाँ तक है और कहाँ तक पहुँचना है, सिंगिंग में आप किस लेवल पे पहुँचे हैं और किस लेवल पे पहुँचना है, ये बहुत ही बड़ा मैटर बात है और ये बात आपको वहाँ पे पता चलता है, ठीक है। ये पता चलता है आपको कहाँ तक, कहाँ से कहाँ तक जाना है।
ये मेन बात है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग बोलेंगे कि ग्राउंड ऑडिशन तो हो गया, बेनिफिट्स भी मिल गया, उसके बाद हम लोग का सिलेक्शन नहीं हुआ, इसमें आप लोग क्या कहना चाहेंगे, इसमें आप क्या कहना चाहेंगे? सिलेक्शन नहीं हुआ, हम लोग मायूस होकर रिटर्न आए, तो बेनिफिट्स तो आप लोग को मिला ना, इतना एक्सपीरियंस आप लोग को मिला। उसके बाद अगर आप लोग का सिलेक्शन नहीं भी होता है तो इसमें खुश और ना खुश होने वाली कोई चीज़ नहीं है, क्योंकि मैं जब गया था, जब मेरा रिजेक्ट हुआ फर्स्ट राउंड में ही, तब मुझे बहुत ही खुशी हुआ, ठीक है, क्योंकि मुझे और मेहनत करना पड़ेगा, और मेहनत करेंगे और आएंगे, इस तरह से मुझे लगा, ठीक है। और हम लोग ही और कोई और बहुत कोई बोलते हैं, हम मैं भी बोला था ऑडिशन के बाद कि जैसे कि इंडियन आइडल सेटिंग होता है, मतलब फिक्स कंटेस्टेंट होता है, इस तरह से होता है, लेकिन हम लोग ना ये नहीं, हम लोग मानते हैं कि हम लोग में ही कोई कुछ ना कुछ कमी होगा, हम लोग ब्लेम दूसरों को क्यों दें, हम लोग अन, अपने अंदर नहीं झांकते हैं कि हम लोग क्या है, ठीक है। ये हम लोग का सबसे बड़ा गलती है, सबसे पहला गलती है, हम लोग अपने आप को नहीं देखते हैं, हम लोग को क्या इम्प्रूव करना चाहिए, किस वजह से हम लोग को रिजेक्ट किया गया, वो अपने आप को फील करना चाहिए। मैं तो वहाँ पे गया था, फील किया कि मेरा रिजेक्ट क्यों हुआ, ठीक है। अभी बहुत कोई बोलेंगे कि सीखा हुआ कंटेस्टेंट को सिलेक्ट नहीं कर रहा है, तो देखिए वो बात का बात है, लेकिन हम लोग का जहाँ तक है, जहाँ हम लोग को लग रहा है कि हम लोग को और मेहनत करना पड़ेगा तो मेहनत करना पड़ेगा, उसमें पीछे नहीं हटना है, ठीक है। उसके बाद आप लोग बोलेंगे ऑनलाइन ऑडिशन अभी क्यों लिया जा रहा है, ऑफलाइन तो ऑडिशन हो गया, अभी जो जो नहीं गए थे वो तो online audition offline online audition दे पाएंगे, ठीक है, और जो गए थे वो भी ऑनलाइन ऑडिशन दे पाएंगे। इसमें बहुत ही सुनहरा मौका है, अगर आप लोग देना चाहते हैं तो दे सकते हैं ऑडिशन। अगर कोई भी दिक्कत आता है तो मेरे चैनल पे ऑलरेडी वीडियो है, उस पर मैं बनाया हूँ, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद चलिए यहाँ पे और एक पॉइंट पॉइंट पे बात करते हैं कि फ़नी कंटेस्टेंट आप लोग देखे होंगे जो गाना गाना आता भी नहीं अच्छे से, ठीक है, अच्छे से कुछ भी नहीं आता है। हम लोग धूप में खड़े होके ऑडिशन देते हैं, लाइन में खड़े होते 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 हैं, सुबह से शाम तक खड़े होकर ऑडिशन देते हैं, बट हम लोग का सिलेक्शन नहीं होता है। लेकिन आप लोग देखेंगे फ़नी लोगों का सिलेक्शन आराम से हो जाता है, उन लोग को किस तरह से बुलाया जाता है। देखिए इसमें भी एक रीज़न है, कारण है, टीआरपी तो है ही, बहुत कोई बोलेंगे टीआरपी के लिए करता है, लेकिन और भी कारण है। क्या कारण है पता है? अगर देखिए, अगर कोई वहाँ पे भद्दा गाता है, कोई जैसे कि यहाँ पे एक ग्रुप है, कोई एक भद्दा गाया, वहाँ पे दूसरा बंदा भी अच्छे से गा, नहीं गाया, उसके बाद तीसरा जो बंदा है बहुत ही अच्छे से गाया, ठीक है, तो उसका क्या होगा बोलिए तो अहमियत बढ़ जाएगा। इस तरह से जो टीवी में दिखाया जाता है वहाँ पे क्या दिखाया जाता है, जब फनी थोड़ा कॉमेडी टाइप दिखाया जाता है, कॉमेडी इसलिए दिखाया जाता है ताकि जो सिंगिंग नहीं भी थोड़ा बहुत देखते हैं वो भी देखे, ठीक है। अगर आपके पेरेंट्स ही मान लीजिए, बहुत कोई मुझे बोलता है कि पेरेंट्स मुझे सपोर्ट नहीं करते हैं, मेरे पेरेंट्स, तो उनको ना इंडियन आइडल दिखाइए, इस तरह से कॉमेडी वाला भी दिखाइए और उसके साथ भी अच्छा वाला भी दिखाइए, तो उनको थोड़ा बहुत बिलीव होगा नहीं ये भी होता है, क्योंकि वो नहीं जानते हैं ना, बहुत ओल्ड में ओल्ड के होते हैं, ओल्ड ख्यालात के होते हैं, इस वजह से वो लोग उतना नहीं जानते हैं। और हम लोग के लिए कहीं ना कहीं वो लोग सिक्योर सीखते हैं, ठीक है, चीज़ को सिक्योर मेरा जो लड़का है लड़की है उसका लाइफ सिक्योर हो। और डांस में, सिंगिंग में बहुत कोई देखेंगे कि उनमें सपोर्ट नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि बहुत कोई कर रहे हैं, हो सक अगर होगा या नहीं नहीं होगा कोई मालूम नहीं है, ठीक है। इस वजह से क्या होता है कि बहुत जल्दी वहाँ पे जाने को नहीं दिया जाता है। तो कैसे आप लोग को मनाना है, देखिए अगर आप लोग ऑडिशन देने जा रहे हैं तो बोलना है कि ऑडिशन हम लोग तो दे रहे हैं, एक ही दिन दे रहे हैं ना, उसमें थोड़ी ना कुछ होगा, पूरा करियर तो नहीं बर्बाद कर रहे। एक या दो घंटा देना है म्यूज़िक में, वो भी ज़्यादा नहीं देना है, वो भी टाइम बच रहा है तो देना है, फिर भी आप लोग का इम्प्रूव होगा। तो सिंगिंग में तो पूरा दिन तो नहीं देना है ना, पूरा सा पूरा तो नहीं देना है ना टाइम आपको, थोड़ा बहुत देना है। इस तरह से आप लोग को पेरेंट्स को समझाना है, वो भी समझेंगे, ठीक है, बात समझते हैं। और जैसे कि मैं फ़नी ऑडिशन का बात कर रहा था, इस तरह से भी आप दिखाते हैं तो आप लोग को जो पेरेंट्स है वो देखते हैं और कहीं ना कहीं रिलेट कर पाते हैं, ठीक है। इस तरह से मेरा बेटा भी अगर बनेगा, अच्छा खासा जो वीडियो होता है वो दिखाइएगा, ठीक है, इस तरह से वो लोग भी देखेंगे। उसके बाद ये लोग जो आते हैं, उसके बाद जो पहले भद्दा टाइप का दिखाया जाता है, उसके बाद कुछ कॉमेडी दिखाया जाता है, उसके बाद जो अच्छा दिखाया जाता है, उसमें क्या होता है, अहमियत जो होता है सिंगर का वो बढ़ जाता है, अच्छा लगने लगता है, ठीक है, सोने पे सुहागा हो जाता है और थोड़ा कॉमेडी भी हो जाता है, और जजेस जो फ्रस्ट्रेट फ्रस्ट्रेट होकर रहते हैं वो भी थोड़ा अच्छे हो जाते हैं। और यहाँ पे जो हम लोग का पांचवा जो पॉइंट है वो है, क्या इंडियन आइडल में जाके ही आप लोग सिंगर बन सकते हैं या फिर इंडियन आइडल उतना पॉपुलर क्यों है? इंडियन आइडल पॉपुलर इसलिए है ताकि हम लोग उसको देखते हैं, ऑडियंस हम लोग ये हम लोग ही है ना जो सिंगिंग पसंद करता है वो देखता है, ठीक है। तो हम लोग क्यों देखते हैं? क्योंकि हम लोग उनसे रिलेट कर पाते हैं, हम लोग उनसे इंस्पायर होते हैं, उस वजह से हम लोग देखते हैं, क्योंकि हमें भी वही बनना है, ठीक है, उस तरह से बनना है। तो इसलिए हम लोग कहीं ना कहीं कनेक्ट हो पाते हैं और देखते हैं, और हम लोग का उन उसको देखने से हमको बेनिफिट्स भी होता है। जैसे कि सचिन कुमार वाल्मीकि मैं सर को देख के मैं 2016 में बहुत ही इंस्पायर हुआ और मैं भी सोचा था कि कहीं ना कहीं मैं इस तरह से ऑडिशन दूंगा, सिंगर बनूंगा। इस तरह से हर किसी का ख्वाब होता है, ठीक है, इंस्पायर होते हैं सब कोई देख के, तो इसलिए इस तरह से हम लोग देखते हैं और हम लोग को बेनिफिट्स भी होता है, ठीक है, इस तरह से। और कहीं ना कहीं देखिए इंडियन आइडल या फिर सारेगामापा में जाके ही आप लोग करियर बना सकते हैं, ये कोई बात नहीं है, ठीक है। आप लोग अलग रास्ता, अलग वे में जाके भी आप लोग करियर बना सकते हैं। जैसे कि आज आप लोग देख सकते हैं अरिजीत सिंह, जुबिन नौटियाल और भी बहुत नेहा कक्कड़, तो ये जो है रिजेक्ट हुए थे शो में, तो क्या आज सिंगर नहीं है? आज बेस्ट सिंगर है इंडिया के, पॉपुलर सिंगर है, तो कैसे बने? प्लेबैक सिंगर है, कैसे बने? तो जो वो रास्ता था उनका वो अलग था, तरीका अलग था बनने का, ठीक है, इस वजह से वो आज उतना पॉपुलर सिंगर बन पाए। अगर वो सोचते कि दूसरा शो में मतलब चांस करते हैं या फिर मौका देखते हैं दूसरा सिंगर दूसरा शो में हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो शायद आज यहाँ पे नहीं हो पाते। तो इसलिए आप लोगों को मैं बोलना चाहता हूँ कि अगर आप लोग दूसरा रास्ता जैसे कॉलेज में परफॉर्म कीजिए, ऑर्केस्ट्रा में परफॉर्म कीजिए, ताकि आपका जो है पॉपुलैरिटी बढ़े, आपको लोग पहचाने, ठीक है। और आप जो सिंगर है उसका कॉपी करने का कोशिश मत कीजिए, अपना अलग अंदाज में गाइए, अपना अलग पहचान बनाइए, ठीक है गाइस। I hope ये वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि इस तरह के लेटेस्ट अपडेट आप लोग को मिलती रहे। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में।